prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुंबई के jogeshwari में सरफिरे प्रेमी ने प्रेमिका पर पेट्रोल डालकर जिंदा जलाया, मगर प्रेमिका ने जलते हुए प्रेमी को भी बाहों में जकड़ लिया और दोनों बुरी तरह से जल गए। प्रेमी की मौत हो गई जबकि प्रेमिका का इलाज चल रहा है। दरअसल लड़के का नाम विजय कांबले है और लड़की का नाम नीलिमा है। नीलिमा jogeshwari में अपने चाचा के घर में रहती है। करीब चार साल से प्रेम संबंध था, मगर दोनों घरों के परिवार इस पर विरोध जता रहे थे। पारिवारिक विरोध के बीच चार महीने पहले से ही इनका प्रेम संबंध ठीक नहीं था। पुलिस के मुताबिक पाँच फरवरी को लड़की नीलिमा अपने घर में अकेली थी और इसी का फ़ायदा उठाकर विजय कांबले पेट्रोल की बोतल लेकर घर में घुस गया। दोनों में पहले कहा सुनी हुई, उसके बाद विजय नीलिमा पर पेट्रोल डालकर आग लगा दी। मगर विजय के लिए ये सब कुछ तब उल्टा पड़ गया जब आग से जलती हुई नीलिमा ने विजय को भी जकड़ लिया। जलते हुए दोनों घर से बाहर निकले। पड़ोसियों ने किसी तरह से आग बुझाई, मगर तब तक नब्बे फीसदी ये दोनों जल चुके थे। दोनों को तत्काल ट्रॉमा केयर हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां से इन्हें मुंबई के जेजे अस्पताल में डॉक्टरों ने रेफर कर दिया। जेजे अस्पताल में इलाज के दौरान प्रेमी विजय कांबले की मौत हो गई, जबकि नीलिमा जिंदगी और मौत के बीच में जंग लड़ रही है। पुलिस का मानना है कि पूरी घटनाक्रम के बारे में लड़की का बयान जरूरी है। नब्बे फीसदी जल चुकी लड़की ठीक होगी तो उसका बयान सबसे अहम होगा। मगर jogeshwari में जिस तरह से ये घटना सामने आई कि पेट्रोल डालकर प्रेमी ने प्रेमिका को जलाया और प्रेमिका ने जलते हुए अपने प्रेमी को बाहों में जकड़ लिया और आखिरकार प्रेमी विजय कांबले की मौत हो गई और नीलिमा का इलाज अस्पताल में चल रहा है, जिसका बयान सबसे अहम माना जा रहा है। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए prahar times.